हलो फ्रेंड्स मैं नीता सिर्वास्तो अर्जुन कीचन विलोग में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ फ्रेंड्स मैं आज आपके लिए नई रस्पी लेके आई हूँ मैं दढ़ी बड़ा जो खाने में काफी टेश्टी है इसको मैं बनाऊंगी उरत की दाल से यह हमने ले लिया है 500 ग्राम उरत की दाल जिसे हमने तीन घंटे भिंगोक के रखे थे पानी में और यह इजली दम यह फूल गया है अब इसका मैं बनाऊंगी वड़े वड़े बनाने के लिए हमने ले लिया इसके सारे पानी को हमने छान की निकाल लिया है अब इसके मैं मिक्सी के जार में मैं इसको डाल करके इसको मैं थोड़े थोड़े पानी डालके मैं इसको पीसूंगी इसमें हम हाफ फिंच डालेंगे हींग डाइजेशन के लिए बहुत बढ़िया रता है और इसमें मैं डालूंगी जीरा, खड़े जीरे हैं, इनको मैं आधा डालूंगी, और ये बड़ी लाइची है, इसको मैं डालूंगी, बड़ी लाइची के बीज जो है, इनको मैं इसमें पीशूंगी, और ये उपर वाला भाब को मैं निकाल दूंगी, अब इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा पानी हाप कल चुली है इसको डाल के मैं पीसूंगी थोड़ा थोड़ा पानी डाल के पीसना है फ्रेंट्स इसको हमें बहुत ज़्यादा भीला नहीं बनाना है फ्रेंट्स हमने डाल को पीस लिये हैं इसमें हम एक कप पानी डाल के ज्यादा पानी इसमें नहीं डालना है ना इसे बहुत पतला बनाना ना बहुत ही गाड़ा इसको बनाना है इसका थिकनेस हमें इतना ही चाहिए और इसको हम हाथों को क्लीन करके अच्छे से फेट लेंग रोड़ हैने इसको हम 5 मिनट अछे से फेट लिए हैं अब मैं इसका टोरी में पानी लेती हूं अब इसमें एट डालती हो देखें यजी यह उपर आ जागा यानि आपके बड़े अच्छे से हुड़ गया है यानि आपके अच्छे से कि फिट गया है यह फेट लिए हैं अब इसमें मैं एक छोटा पींच जो है हम डालेंगे खाने का सोड़ा इससे बहुत ही सॉप्ट बनेगा सोड़ा को हमें ज्यादा नहीं डालना है अब इसको भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे फ्रेंट्स इसमें हमें नमक बाद में डालना है ने तो हमारे बड़े जो है अच्छे नहीं बनेंगे अब इसको हम बनाते समय है इसमें हम एक चम्मच छोटा चम्मच हम नमक डाल दी हैं स्वाद के निशार अब इनको हम मिक्स कर लेंगे फ्रंट समने इस पल्टे पर बनाना है इस पल्टे को हमने ले लिया है बिल्कुल चिकना है इस पर हम लगाएंगे और अच्छे से ग्रिस कर लेंगे और हमें अगर बनाना है वड़े तो हम इसमें एक चम्मच इसमें इसका वेटर रखेंगे और इसको हम अच्छे से इसका हम विशेव दे देंगे गोल में आप चाहे तो इसमें होल भी कर सकती है और चाहे तो आप बना सकती है अब इसको हम बहुत इजी तरीके से आप तेल को हमने अच्छा गर्म हाइफ लेम पे कर लिया है अब इसमें मैं डालूंगी बड़े प्लेम को हम थोड़ा मेडियम कर दिये हैं, अब हम बड़े को शोड़ाएंगे इससे दूसरे इसी तरह हम दूसरे बड़े को भी बनाएंगे, इसमें हम लगा लेंगे ओयल, यह चिकना पलटा है, इसली सभी के घर में होता है, बड़े बहुत अच्छे से इससे बन जाते हैं अब इसको हम कर देंगे, प्लेन टिक्की का सेव देंगे, और फिर इसको हम कडाइम डालेंगे, तेल को अच्छा आप गरम कर लिजे, बड़े बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी, अब फिर फिर फोड़ा सा यह पक जाने के बाद इसको हम दूसरे पल्टे से हम इसको इसली निकाल लेंगे, यह देखिए, कि इसली बढ़िये तरीके से बनते जा रहे हैं, फिर मैं बड़े को बना रही हूं, बार बार मैं फ्रेंट्स आपको इसली दिखा रही हूं, कि आप इसली तरीके से बिना हाथ को गंदा किया आप बना सकते हैं, बड़े, बहुत ही आसानी से, फिर इसको मैं डाल लेती हूं, इसमें, अपने तेल में, और इसको हम डीफ फ्राई करेंगे, यह थोड़ा सा सिख जाए, कड़ा हो जाए, ताब आप इसको तूसरे पल्टे की से घल्प से, आप इसको नीondo लिए, और जिविरेती असमें बड़े के बड़े डाले हैं, वो हमारे अच्छे से फ्राई हो गया है, अब इसकी सारे जह ऑईल है, इसको हम अच्छे से निकाल लेंगे, और हमें इतना ही कुरकुरा चाहिए और जो मैं बाद में डाली हूं उसे अभी डीफ्राई करूंगी अब मैं इसको टीसू पेपर पड़कती हूं ताकि जो भी इसका हिष्ट्रा तेल है वो निकल जाए फ्रंट समने साधा बनाया है अब इसमें मैं ड्राइफ रूट्स डाल दे रही हूं बीच में और इसको मैं कवर कर दे रही हूं उपर से और यह जब आप खाएंगे तो यह बहुत ही अच्छा लगेगा बीच में मीठा मीठा लगेगा अब मैं इसको इसी में डाल देती हूं फ्रंट से दखिए कितने फुले फुले हमारे बारे बनके वज़कुल तयार हो गए हैं इसी प्रॉसेस से हम अपने बड़े को बनाते जाएंगे इस प्रॉसेस से आप बनाएंगे तापके बड़े बहुत ही टेस्टी बनेंगे और अपनी फैमिली में जरूर बनाके खिला लाइए इसके सारे ओल को हम निकाल लेंगे अच्छे से अब इसको हम टीशू पेपर पर रखते हैं फ्रंट्स हमने बड़े को बना लिया है आपको सर्प करके दिखाती हूं कि कैसे बड़े बनाने हैं खाने के लिए तयार करने हैं हमने ले लिए फेटी हुई दही डाइसोग्राम इसको मैं सर्विस बॉल में में डालती हूं सारे तरब से हम लगा देंगे दही इसको अच्छे से दही में डीप करना है दही बड़े को बनाने का मेरा तरीका थोड़ा अलग है फ्रंट्स अब इसमें मैं लगा दूंगी बड़े जिसना अच्छे से इसमें आड़ जाए बड़े को लगा देंगे अब इसमें डालते हैं इसके उपर दही इसको अच्छे से दही से डीप कर देने हैं तो ताकि बड़े जो अंदर से दही को एक्जॉप कर पाएं इसको पूरा कभर कर देना है तभी दही अच्छे लगेंगे दही बड़े आप इस तरीके से जरूर बनाए फ्रंट्स यह बहुत ही बढ़िया लगता है अब मैं इसमें डालूंगी इमली की खट्टी मिठी चटनी जो बहुत ही जल्दी मैं आपके साथ सियर करने वाली हू यह चटनी यह बहुत अच्छी लगती है चटनी चाट बुलगपा दही बड़े में यह स्पेसल चटनी है अब इसमें मैं डालूंगी लाल मिर्च पाउडर तीखा के लिए इससे बहुत बढ़िया लगता है अब इसमें मैं डालूंगी सेंड्विज वाली चटनी हरी ग्रीन चटनी जो मैंने अपने वीडियो में इसका बना के आपके शाथ शेयर कर सुकी हूँ अपने चैनल पर आपको अगर बनानी यह चटनी तो आप वहां से देख सकती है यह बहुत ही चटपटी हरी चटनी बनती है जो हमारे दई बड़े और चाट को इस टेश्ट डुखना कर देती है अब इसके उपर मैं डालूंगी भूना होगा जीरा जिसे हमने तवे पे भून के और इसको हमने बारिक पीस ली है यह दही पड़े में बहुत यच्छा इसका टेश्ट आता है अब इसमें मैं डालूंगी काला नमक काला नमक हमें पचाने में भी काफी हल्प करता है काला नमक इज़े बहुत ही अच्छा इसमें राता है दही में अब इसमें मैं डालूंगी रेगुलर नमक हल्का क्योंकि हमने बड़े में नमक डाले हैं यह आपका बन गया है दही बड़ा खाने के लिए बिलकुल तयार ह दही बड़ा बनाने में एक चीज की आपको ज़्यादा जरूवत है कि आप जब भी बड़े बनाएं आप इसमें नमक बाद में डाले नहीं तो आपके बड़े ज़्यादा सॉप्ट नहीं बनेंगे और तेल आउल के अच्छे से गरम कर ले तभी आप बड़े को उसमें डाल कि जो मेरे चानल पर ना है वो सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मेरा लेटेस्ट वीडियो आप तक इजली पहुंच जाए फिर मिलती हूं मैंने एक नई रेसीपी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद